तमाम DElEd स्टूडेंट्स और DElEd के प्रशिक्षणार्थी, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल msa classes पर। तो इस video में हम आपको झारखंड प्राइमरी टीचर्स ट्रेनिंग यानी Jharkhand DElEd final exam 2022 को लेकर सामाजिक विज्ञान यानी पेपर नाइन्थ का ईवीएस वन का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और टॉपिक्स आप लोगों को बताएंगे। और मुझे उम्मीद है अगर आप इन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और टॉपिक से तैयारी करते हैं तो आपका प्रिपरेशन भी अच्छा होगा, साथ ही आपका रिजल्ट भी अच्छा आएगा। तो चलिए सब कुछ डिटेल्स में एक एक क्वेश्चन बताएंगे, अपना कॉपी और पेन तैयार कर लीजिए। और इससे पहले अगर आप लोगों ने बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देखे हैं, Foundation Paper 1, 2, 3, 4, Hindi, English, math, science, science, इन सभी का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। तो चलिए इस video में हम आपको सामाजिक विज्ञान यानी सोशल साइंस का पेपर नाइन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे, जो कि DElEd final exam 2022 8 अगस्त से जो शुरू होने जा रहा है, तो इसमें आप लोग एक बेहतरीन तैयारी कर सके। टोटल आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा, जिसमें टोटल सिक्सटी मार्क रहेंगे। सबसे पहले आप लोगों को इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चन सेशन के तौर पर बताने से पहले क्वेश्चन पैटर्न समझा देते हैं कि क्वेश्चन पैटर्न कैसा रहेगा। देखिए क्वेश्चन पैटर्न जो रहेगा वो रहेगा answer two questions from section A and three questions from section B. खंड क से दो और खंड ख से तीन प्रश्नों के उत्तर दे। इसमें आपको होगा क्या, दो खंड रहेगा सामाजिक विज्ञान में यानी सोशल साइंस में, ठीक है। इसमें दो खंड रहेगा, सेक्शन ए रहेगा, सेक्शन बी। सेक्शन ए में आपको टोटल चार क्वेश्चन मैक्सिमम देखा गया है कि चार क्वेश्चन आता है और उन चारों क्वेश्चन में से आपको कोई दो क्वेश्चन का आंसर लिखना पड़ता है। और सेक्शन बी में आपका सब्जेक्ट रिलेटेड कंटेंट रहेगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस में क्या रहेगा और कैसे आपको आंसर देना है। सबसे पहले बात करेंगे खंड ए यानी कि सेक्शन ए में, जिसमें आपको टोटल दो क्वेश्चन का आंसर देना है और टोटल चार क्वेश्चन में से। तो इन चार क्वेश्चन के लिए आपको मेरी तरफ से सात क्वेश्चन बताया जाएगा। अगर आप इन सात क्वेश्चन को तैयारी करते हैं, इन सात टॉपिक्स को, तो मुझे उम्मीद है आप लोग का रिजल्ट भी अच्छा होगा, साथ ही आप लोग प्रिपरेशन भी अच्छे से कर सकते हैं। तो अगर आप अपने से तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, साथ ही आप इन क्वेश्चन को भी अपने तैयारी में शामिल जरूर कीजिएगा और इन सभी क्वेश्चन को आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिए और इनकी तैयारी बेहतरीन तरीके से करके जाइए। तो सेक्शन ए के लिए पहला क्वेश्चन सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड, सामाजिक विज्ञान का अर्थ, प्रकृति, महत्व एवं उद्देश्य का वर्णन करें। Throw light on the meaning, nature, purpose and scope of social science. सबसे पहले आप सभी को बता दें ये आपके लिए बहुत ज़रूरी और ये वी वी आई लगा लीजिए। इसमें आपको क्वेश्चन अलग-अलग करके भी आ सकता है, लेकिन आपको करना क्या है, सामाजिक विज्ञान का मीनिंग, सामाजिक विज्ञान का प्रकृति, इसका महत्व एवं उद्देश्य, चारों पॉइंट को आप लोगों को तैयार करके जाना है। इनका जैसे भी जैसे क्वेश्चन आएगा आपको उस तरह से लिखना है, लेकिन चारों को तैयारी करके आपको जाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है मेरी तरफ से सजेस्टेड के तौर पर, वो रहेगा क्वेश्चन नंबर टू, प्राथमिक एवं मिडिल स्तरों पर सामाजिक विज्ञान शिक्षण के क्या उद्देश्य होना चाहिए, वर्णन करें। देखिए क्वेश्चन आपका यही सब आने वाला है, थोड़ा सा अगर इसको क्वेश्चन को घुमा दे भी, घुमा भी दे तो आपको समझ बनाना पड़ेगा कि इस क्वेश्चन का मतलब यही है कि सामाजिक विज्ञान का जो शिक्षण है उसका उद्देश्य क्या है। तो प्राथमिक और मिडिल स्तरों स्कूलों पर कभी-कभी इसका क्वेश्चन आ जाता है कि विद्यालय स्तरों पर, तो आंसर आपका यही होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री जो है मेरी तरफ से वो रहेगा। चलिए इंग्लिश बता देते हैं उसका। What should be the purpose of teaching social science in primary and middle level, discuss. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री बताते हैं, मेरी तरफ से सजेस्टेड रहेगा, वो रहेगा सामाजिक विज्ञान शिक्षण में शिक्षण उपादानों का क्या महत्व है, व्याख्या करें। What is the importance of teaching materials in teaching of social science, explain. ये क्वेश्चन आप लोग इस बार के लिए भी वी आई लगा लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये मेरे ख्याल से। ठीक है, इसमें आपको दो तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। एक तो आपका सामाजिक विज्ञान शिक्षण में शिक्षण उपादानों का क्या महत्व है वर्णन करने के लिए आएगा, या फिर आपको बोला जाएगा कि सामाजिक विज्ञान में प्रयुक्त होने वाले शिक्षण उपादानों को लिखे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप लोग तैयारी करके जाना है। What is the importance of teaching materials in teaching of social science, explain. और हाँ, आप लोगों को बताने ज़रूरी है, कल से आप लोगों के लिए आंसर वीडियो भी आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। ठीक है, तो कल से आंसर वीडियो भी आने वाला है। और आज जो है आप लोगों का यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ख़त्म कर रहे हैं। सभी, सभी पेपर का हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल दिया है। जो लोग अभी तक बाकी पेपर्स के इंपॉर्टेंट वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग सभी क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। Foundation paper 1, 2, 3, 4, Hindi, English में सब कुछ आपको दे दिया गया है। तो मेरी तरफ से अगला जो क्वेश्चन आप लोगों को सजेस्टेड के रूप में मिलेगा वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये नहीं सिर्फ ये दोनों क्वेश्चन 4 नंबर और 5 नंबर, और आप लोगों को बता दें 4 नंबर और 5 नंबर दोनों क्वेश्चन आपका मैथ और साइंस, मैथ और साइंस का सिमिलर क्वेश्चन है। अगर आप मैथ और साइंस में ये दोनों क्वेश्चन तैयारी कर लिया है तो फिर आपके लिए सामाजिक विज्ञान में तैयारी करना बहुत ज़्यादा आसान है। इसमें दोनों क्वेश्चन क्या है, एक है आपका पाठ्य योजना से आप क्या समझते हैं, किसी कक्षा का किसी प्रकरण पर एक पाठ्य योजना का निर्माण करें। What is lesson plan, explain the necessity of lesson plan in the teaching of social science. मतलब हो गया कि आपको किसी एक पाठ्य योजना के बारे में जो है पाठ्य योजना का निर्माण करके तैयारी करके जाना है। यानी आपका चाहे मैथ हो, चाहे आपका साइंस हो, या फिर आपका सोशल साइंस हो, आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड एक लेसन प्लान तैयार करके जरूर जरूर जाइएगा। और स्पेशली क्लास 5, क्लास 4 और क्लास 6, इन तीनों क्लास का ही आप लोगों को ज़्यादातर देखने को मिला है। तो आप लोग ज़्यादातर क्लास 5 और 6 का तैयारी करके जाइएगा। तो पाठ्य योजना से रिलेटेड क्वेश्चन आने की संभावना है, मैथ में हो या साइंस में हो या सोशल साइंस में हो। तो सोशल साइंस के लिए भी ये मेरी तरफ से पाठ्य योजना।
एक और सिमिलर क्वेश्चन मैथ और साइंस से रिलेटेड है, वो है श्रव्य दृश्य सामग्री से, से आप क्या समझते हैं? सामाजिक विज्ञान शिक्षण में प्रयुक्त होने वाले किन्हीं छह शिक्षण सामग्री का वर्णन करें। ये क्वेश्चन हम आपको साइंस में भी दिए हैं सजेस्टेड के रूप में। तो अगर आप एक क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपका दोनों आंसर दोनों सब्जेक्ट के लिए हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को जरूर करके जाइएगा। इंग्लिश में देख लेते हैं। What do you mean by audio visual aids? Describe any six teaching used in teaching of social science. ठीक है, तो श्रव्य दृश्य सामग्री और पाठ्य योजना ये दोनों सिमिलर क्वेश्चन है मैथ साइंस से रिलेटेड, तो आप लोग इनको तो जो है तैयारी करने में भी आसानी होगी। अगला है सामाजिक विज्ञान शिक्षक के गुणों का वर्णन करें। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, ये आपको हम दे रहे हैं इंपॉर्टेंट के तौर पर। Discuss the qualities of a social science teacher in brief. तो सोशल साइंस टीचर के, का, के गुणों का आपको वर्णन करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन आने का संभावना है, तो इसको तैयारी करके चले जाइएगा, ठीक है, जाइएगा ज़रूर। और मेरी तरफ से जो लास्ट आप लोगों के लिए क्वेश्चन रहेगा, और उसके बाद फिर आपको सेक्शन बी के बारे में भी समझाएंगे, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और सभी चीज़ों को सुनिए और ध्यान से, और सभी चीज़ों को फॉलो जरूर कीजिएगा, ठीक है। कहीं पे भी स्किप कीजिएगा तो फिर आपको जो इंपॉर्टेंट जानकारी हम बताने जा रहे हैं वो आपको फिर नहीं मिल पाएगा सही से। तो क्वेश्चन नंबर सेवन लास्ट मेरी तरफ से, टोटल चार क्वेश्चन के लिए हम सात क्वेश्चन दे रहे हैं, इनमें आपको देख लीजिएगा। और अगर हाँ, एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग खास करके DElEd स्टूडेंट्स के लिए एक टेलीग्राम चैनल बनाया गया है, बहुत सारे कैंडिडेट्स में सात सौ के आसपास ज्वाइन हो चुके हैं। अगर आप लोग नहीं ज्वाइन कर किया है तो टेलीग्राम में जाइए और टेलीग्राम में जाकर सर्च कीजिए jac DElEd, J S C jac DElEd, तो जो चैनल आएगा उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। स्पेशली DElEd स्टूडेंट के लिए ही वो चैनल बनाया गया है, ताकि और भी आगे आने वाले दिनों में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। क्वेश्चन सेवन में हमारी तरफ से जो सजेस्टेड रहेगा वो रहेगा सामाजिक विज्ञान शिक्षण की विभिन्न विधियों का वर्णन करें, और ये भी आपका सिमिलर क्वेश्चन है किससे, तो साइंस और मैथ से। तो आप लोगों को मेथड जरूर करके जाना है, चाहे साइंस का हो, मैथ का हो, या फिर सोशल साइंस एंड EVS वन का हो, ठीक है। तो हर पेपर यहाँ पे तीनों पेपर के लिए आपको जो है तैयारी करके जाना है ज़रूर। शिक्षण विधि, तो चलिए इसमें आपको कौन कौन सा विधि हमारी तरफ से सोशल साइंस में दिया जा रहा है ये आपको बताएंगे। तो describe the methods of teaching of science. और एक बात, इसमें हम टोटल सिर्फ और सिर्फ तीन या चा-, चार ही आपको मेथड बताएंगे, लेकिन और भी मेथड आप लोगों को साइंस और मैथ में हम ऑलरेडी बता चुके हैं। तो अगर आप मैथ और साइंस में मेथड वगैरह तैयारी कर चुके हैं और मान लीजिए कि उन क्वेश्चन को ही इनमें आ गया, तो आप लोग आसानी से उसी को बस सामाजिक विज्ञान में ढाल देना है, ठीक है, उसमें चेंजेस कर देना है। लेकिन एक बात, कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, पांचों का पांचों क्वेश्चन आपको आंसर जरूर लिखना है, चाहे आप ज-, जितना भी आपके पास टाइम रहे, जितना भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक चीज़ मीनिंगफुल आप लोग लिखने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए, सामाजिक विज्ञान शिक्षण की विभिन्न विधियों में हम आपको सोशल साइंस के लिए दे रहे हैं।
पहला है निरीक्षण विधि, जिसमें निरीक्षण मतलब इंस्पेक्टेशन मेथड हो गया, जिसमें बच्चों को क्या किया जाता है, निरीक्षण करके सिखाया जाता है। तो इस विधि के बारे में आप लोगों को थोड़ा सा प्रिपरेशन कर लीजिएगा। निरीक्षण विधि से रिलेटेड आपको कम से कम थोड़ा बहुत पढ़ के जाना है और इसको लिख के आना है अगर ये क्वेश्चन आता है तो। इसी तरह से अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, समस्या समाधान विधि। ये क्वेश्चन आपको कई तरफ से हिंदी में घुमा के देगा, इसलिए आपको इंग्लिश वाला याद रखना होगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड। तो समस्या समाधान विधि, इसको कभी हिंदी में लिखा रहता है कभी कभी समस्या हल विधि, या फिर आ जाता है समस्या निराकरण विधि, या फिर सीधा आ जाएगा निराकरण विधि। यानी ये क्वेश्चन यही है कि सॉल्विंग मेथड को आपको लिखना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग। इंग्लिश वाला जरूर आप लोग पॉइंट देखिएगा। अगला क्वेश्चन जो है मेथड, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सोशल साइंस के लिए, जिसमें आपको करना क्या है, विचार विमर्श विधि का अध्ययन करके जाना है। विचार विमर्श विधि मतलब हो गया नैरेशन कम डिस्कशन मेथड, जिसमें बच्चों को विचार विमर्श करके सिखाया जाता है। और मेरी तरफ से चार, यानी सिर्फ आप लोगों को चार विधि हम दे रहे हैं इसमें, बाकी विधि तो आपको इतना ज़्यादा नहीं देंगे, जो साइंस और मैथ में दिया है वो वही आपके लिए काफ़ी होगा अगर किसी भी तरह से ये आपका आ जाता है तो ठीक है। लास्ट विधि जो हमारी तरफ से है, उसके बाद सेक्शन बी के बारे में बताएंगे, वो है प्रदर्शन सह चर्चा विधि, यानी डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तैयारी करके जरूर जाइएगा, जाना है, ठीक है। अब बात करेंगे सेक्शन बी का। सेक्शन बी के लिए आपके लिए बस एक ही रास्ता है, वो रास्ता हम बता रहे हैं, जो उसको फॉलो कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में प्रीवियस सेवन इयर्स का क्वेश्चन डाल दिया है, जिसमें आपको सोशल साइंस का भी क्वेश्चन मिल जाएगा। प्रीवियस सोशल साइंस का सेवन इयर्स का, यानी सात सालों का क्वेश्चन देख लीजिए। और जितने भी सेक्शन बी से, ठीक है, जितने भी सेक्शन बी से, अगर आप लोगों में से कोई भी मेरा नोट्स भी लिया होगा तो आप लोगों ये हम जरूर सजेशन करेंगे कि प्रीवियस सेवन इयर्स का जितना भी क्वेश्चन है, या फिर जो नोट्स नहीं भी लिया है, जो तैयारी कर रहे हैं, हमेशा याद रखिएगा सेक्शन बी के लिए आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो हम तो बता दिए सेक्शन ए में, में, लेकिन जो सेक्शन बी में आपका क्वेश्चन आएगा प्रीवियस सेवन इयर्स का क्वेश्चन आपको सॉल्व करके जाना है। और यही अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों का रिजल्ट भी अच्छा होगा और आप लोगों का प्रिपरेशन भी होगा, और उम्मीद है कि एग्जाम में भी क्वेश्चन आने की संभावना रहेगा पिछले सात सालों से ही रिलेटेड सेक्शन बी से, ठीक है। तो ये रहा डिटेल्स में आपको सब कुछ बता दिए। बाकी ये वीडियो अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक है और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी आप लोग इसी तरह से कंटेंट मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।